उत्तराखंड में एक बार फिर से मंथन का दौर शुरू हो चुका है। BL Santosh, जो कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री संगठन है, वो खुद कमान संभाल रहे थे। सबसे महत्वपूर्ण चर्चा इस बात पर हो रही थी कि बीजेपी 2022 के विधानसभा चुनाव में उत्तराखंड में 23 सीटें कैसे हार गई। तमाम तरीके की योजनाओं पर चर्चा हो रही थी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उनकी कैबिनेट के सहयोगियों से बातचीत करने के बाद आने वाले भविष्य का रोड मैप तैयार किया जा रहा था। चंपावत में उपचुनाव किस तरीके से लड़ाया जाए उस पर रणनीति बनाई जा रही थी, लेकिन सबका ध्यान एक बात पर आकर अटक रहा था कि 23 विधानसभा सीटें बीजेपी कैसे हार गई। जो प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के थे उनसे एक-एक करके मुलाकात BL Santosh साहब ने की और नब्ज टटोलने की कोशिश की कि आखिर हार कैसे हो गई 23 विधानसभा सीटों पर। सब लोग अब इस बात पर सवाल पूछ रहे हैं कि क्या BL Santosh किसी को ठिकाने लगाने के लिए उत्तराखंड में आए थे? क्या किसी को ठिकाने लगाने के लिए ही BL Santosh ने उन 23 प्रत्याशियों या उन 23 विधानसभा सीटों की समीक्षा की जहां पर पार्टी हार गई? और जब हारे हुए प्रत्याशी भीतरघात की बात करते हैं तो ये सवाल और भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि क्या BL Santosh किसी को ठिकाने लगाने के लिए उत्तराखंड पहुंचे थे? पूरा प्रकरण मैं आपको बताऊंगा, लेकिन खबर पर मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आपसे आग्रह है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. uttarakhand BJP में अब एक बार फिर से नई योजनाएं बनने लगी हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जिस तरीके से अपने मंत्रिमंडल के फैसले लिए या चुनाव से ठीक पहले जिस तरीके का ऐलान बीजेपी ने किया, अब उस पर कार्य योजना बनाने और उसे धरातल पर उतारने की दिशा में काम होना शुरू हो गया है। BL Santosh देहरादून में थे, राष्ट्रीय महामंत्री संगठन है, उन्होंने एक रूपरेखा तैयार करने की कोशिश की। पार्टी के तमाम वरिष्ठ पदाधिकारी भी BL Santosh के साथ बैठकों में लगातार मौजूद थे। खुद मुख्यमंत्री और उनका पूरा मंत्रिमंडल इस बैठक में शामिल था। 3 LPG सिलेंडर फ्री दिए जाने हैं उत्तराखंड के हर परिवार को, उसके लिए किस तरीके से रणनीति बनाई जाएगी। चंपावत में विधानसभा का उपचुनाव होना है, वहां पर जीत की दिशा कैसे तय की जाएगी, इस पर मंथन हुआ। कई लोग इस बात को लेकर भी आशा जता रहे थे कि कई वरिष्ठों को या महत्वपूर्ण व्यक्तियों को कई दायित्व दिए जा सकते हैं, इसकी भी चर्चा इस बैठक में हुई है। लेकिन दायित्व दिए जाएंगे बाद में, उससे पहले चर्चा इस बात पर ज्यादा हो गई कि आखिर पार्टी 23 सीटों पर चुनाव कैसे हार गई। इन 23 सीटों पर हारने की मुख्य वजह तलाशने के लिए b l Santosh ने तमाम बीजेपी के उन प्रत्याशियों से एक-एक करके मुलाकात की जो चुनाव लड़े और चुनाव हार गए। 21 प्रत्याशी इस मुलाकात में शामिल रहे। संजय गुप्ता, जिन्होंने बगावत का झंडा सबसे पहले बुलंद किया था, वो इस बैठक में नहीं आए। संजय गुप्ता ने हार जिस दिन चुनाव के, अ, वोटिंग हुई उसके ठीक बाद ऐलान कर दिया था कि उनको हराने के लिए पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने एड़ी चोटी का जोर लगाया है। उसके बाद कई और बीजेपी के प्रत्याशियों ने अपने-अपने क्षेत्र में भीतरघात की बात कही। ये बात बीजेपी के भीतर लंबे समय से चल रही थी कि हार के कारणों की समीक्षा करनी है। भले ही पार्टी अच्छे खासे बहुमत के साथ चुनाव जीत गई हो, लेकिन जो सीटें हारी हैं उसके कारणों को जानना जरूरी है। इसलिए b l Santosh ने एक-एक करके तमाम प्रत्याशियों से मुलाकात की। <clears throat> खबर है कि करीब 8-9 ऐसे प्रत्याशी थे जिन्होंने स्पष्ट रूप से बताया कि उनके उनके विधानसभा क्षेत्रों में कई पार्टी के पदाधिकारियों ने कार्य नहीं किया। इसका फीडबैक पूरी तरीके से b l Santosh साहब को दे दिया गया है। b l Santosh अपनी कार्यशैली के लिए जाने जाते हैं, कईयों को ठिकाने लगाने के लिए भी वो जाने जाते हैं। और पार्टी जब इतने बड़े स्तर के पदाधिकारी को किसी राज्य में भेजती है तो उसका मकसद बिल्कुल स्पष्ट होता है कि एक सही फीडबैक को हासिल करना। 2021 मार्च के महीने में जब b l Santosh उत्तराखंड आए थे तो उन्होंने त्रिवेंद्र सिंह रावत को ठिकाने लगा दिया। उस समय त्रिवेंद्र सिंह रावत उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। उसके बाद तीरथ सिंह रावत की परफॉर्मेंस को चेक करने की भी b l Santosh ने कोशिश की और तीरथ सिंह रावत को भी b l Santosh की बैठक या उनके फीडबैक के बाद किनारे कर दिया गया। इसके बाद अब तमाम लोग इस बात का अंदाजा लगा रहे हैं कि b l Santosh इस बार जब देहरादून पहुंचे हैं तो वो किसे ठिकाने लगाने के लिए आए हैं। मैं आपको बताऊं कि b l Santosh ने सबसे पहले उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के साथ-साथ जो तमाम कैबिनेट के सहयोगी हैं धामी साहब के, उनसे मुलाकात की। बताया गया कि पार्टी के अगले 6-8 महीने का जो रोड मैप है उसको लेकर तैयारियां की जा रही है और उस रोड मैप को अंतिम रूप दिया जा रहा है।
ये इस बात को भी दर्शाता है कि पार्टी अभी से चुनावी मोड में आ गई है। आने वाले समय में स्थानीय निकाय चुनाव या पंचायतों के चुनाव तो होने ही हैं और साथ-साथ 2024 के लोकसभा चुनाव भी होने हैं। उत्तराखंड में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का उपचुनाव भी होना है, इसलिए लोक लुभावने वायदे अभी से किए जा सकते हैं ताकि जनता को अपने पक्ष में पहले से ही तैयार किया जा सकता है। वैसे जनता बीजेपी के पहले से ही पक्ष में है, इसीलिए भारी भरकम बहुमत इस बार भी बीजेपी को मिला है। 3 LPG सिलेंडर दिए जाने की घोषणा, मुफ्त में दिए जाने की घोषणा बीजेपी ने की थी। अब उसको धरातल पर उतारना है। इसके लिए एक बड़े स्तर के इवेंट्स करने की तैयारी की जा रही है। जो भी लाभार्थी फ्री LPG सिलेंडर हासिल करेगा उसको वो सिलेंडर या तो बीजेपी का विधायक प्रदान करेगा या मंत्री प्रदान करेंगे या फिर सांसद प्रदान करेंगे। इससे एक मैसेज पूरे प्रदेश भर में देने की कोशिश है कि बीजेपी बढ़ती महंगाई को थामने के लिए कुछ करे या ना करे, लेकिन अपने प्रदेश की जनता को राहत पहुंचाने का काम करने जा रही है। ये सब कुछ हो रहा है इस दिशा में कि आने वाले समय में भी मतदाता बीजेपी से जुड़े रहें। लेकिन इस बात को भी देखने की कोशिश बीजेपी के चश्मे से हो रही है कि जो लोग पार्टी के विरोध में काम कर रहे हैं उनको कैसे ठिकाने लगाया जाए। और ये पहली बार नहीं होगा जब बीजेपी किसी वरिष्ठ को ठिकाने लगा दे। इससे पहले भी बीजेपी ने कई बड़े नेताओं को किनारे किया गया है। पिछले साल कई ऐसे मौके हम सब लोगों ने देखे थे। तो इस बार किसका नंबर आएगा ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। कुछ समय इंतजार जरूर करना होगा क्योंकि BL Santosh साहब जब देहरादून से दिल्ली पहुंचेंगे तो अपना फीडबैक वो और अपने से ऊंचे स्तर के पदाधिकारियों को पहुंचाएंगे और उसके बाद ही फैसला होगा कि किसकी कुर्सी इस बार बलि चढ़ने जा रही है। तो साथियों, आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। आने वाले समय में भी आपसे मुलाकात जरूर करते रहेंगे, लेकिन एक आग्रह जरूर करूंगा, अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नमस्कार।